आज पंजाब में फिरोजपुर्ग में जो रेली को संबोधन करने के लिए प्रदानमंत्री श्री नेंद्र मुदी जी का कारकम था उसमें बहुत ही एक शरमनाक घटना करम हुआ कि फुल स्क्यूरिटी का आश्वाशन मिलने के बाद भी उनके रास्ते को अवरोध कर दिया गया और उनको रेली में जाने से रोका गया यानि एक परकार से एक डेमोक्रेटिक कंट्री में किस देश के प्रदानमंत्री के साथ कोई स्टेटर की इस परकार की एकाई ऐसा एक नहीं हाना हरकत कर सकती है तो यह बहुत निंदनी अगटना है और मैं समझता हूं कि वहां के चीफ मिनिस्टर चन्नी को पिलकुल भी अब अधिकार नहीं है वहां के शाषन करने का उसको तुरंत अपने पद को त्याग देना चाहिए क्योंकि यह जिमवारी लाइड ओर की और एक ट्रैफिक क्लिरेंस की स्टेट गोर्मेंट की होती है और स्टेट गोर्मेंट की जो पुलिस है उसने वासवाशन दिया है वहां प्राइमिनिस्टर की स्कूरिटी के नाते से के रास्ते सब क्लियर है और उसके बाद किस प्रकार से वहां पर बसों को रास्ते में पुलिस के लेवल पर इस परकार के एक लैप्स है और सरकार का ये फेलोर है मैं इसको कंड़न करता हूँ और मैं निश्चित रूप से देश के राष्टपती जी को ये निवेदर करूँगा कि उस सरकार को बर्खास कर दिया जाए